कटिहार में दवंगों ने महिला के मुह में पत्ते ठूस कर उसके दोनों आँखे को फोर दी कटिहार में एक सक्स ने 45 साल की महिला की दोनों आँखे फोर दी वारदात के वक्त वो अपनी 8 साल की बच्ची के साथ सो रही थी बच्ची ने बताय कि आरूपी आया दी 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 कहकर आवाज दी दरवाजा खोलते ही माँ को धमकी देने लगा वे कुछ बात करना चाहता था माँ ने मना किया तो माँ के हाथ बान दे मूँ में पते ठूसे और लक्री से आँखे फोर दी मामला अमदाबाद धाना चेतर के डेकरा इंगलिस बांध के पास की है महिला की हालत गंबीर है उसे सदर अस्पताल लाया गया था लेकिन हालत गंबीर होने पर मेडिकल कोलेज रेफर कर दिया गया पीरीत महिला रेखा देवी की आठ साल की बेटी ने बताया की रात बारा वजे गौँ का ही मौमद समीम उनके घर पहुंचा मा को दीदी कहकर बाहर बुलाया जब मा आवाज सुनकर बाहर निकली तो उसनी थोड़ी देर रुकने के लिए कहा वो अबात करना चाह रहा था मा ने मना कर घर के अंदर जाने लगी इसी दोरान आरोपी ने पकर लिया और खीच कर पास के पटवा खेत में लेकर चलाए गिया इस दोरान बेटी ने घटना को अपनी आँखों से होते देखा बच्ची ने बताया कि उस युवक ने पहले उनके मा के दोनों हाथ बांद दिये इसके बाद उनके मुह में पटवा का पता तोर कर ठूस दिया बाद में पटवा को तोर कर उस से निकली संठी से उनकी दोनों आँखों में घोप दिया गटना को अँजम देने के बाद वक्ती फडार हो गया इधर महिला की पुत्री ने पड़ी जनों को इसकी जानकारी दी, पड़ी जन मौके पर पहुंचकर महिला को स्वास्ट के अंदर लेकर पहुंचे, लेकिन हालत गंबीर होने पर सदर अस्पताल ने फड़ कर दिया, जहां सदर अस्पताल में भी महिला की हालत को देखते हालांकि इस घटना की जानकारी अमदबाद थाना पुलीस को दिर दी गई है पुलीस घटना स्तर पर पहुंचकर आजबास के लोगों से पूछ ताच करते हुए जाच में जुट गई है स्पी जितेंद रुकमार ने बता है कि परतम द्रिष्टिया मामला आपसी दुस्मनी का लग रहा है तो दुट दू दुट परतोब कहता है पक्ति का करता आट करता हुए पप्ति क्या करता है पफवटी पप्ति व त्र द लिंग स्थाष्ट पिपना महिलाक नम क्या ऑ है आपक़ेटी के नम क्या है वहां भी थिखे, एदेख माण कर दिताई? के नम है रसके हैं वह नम गड़ भूला थने बचा जाना था हम तो बस्ति भात निया बान पर रहा था बचान जानी का नम क्या है हमरा वाला मनार बते देगे आपकी को लगते हैं वेटी है